आप सबको मेरा नमस्कार। अभी हम लोग class 12 के लिए हिंदी ऐच्छिक का सैंपल क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे ताकि आप लोगों का रिवीजन हो जाए। तो बच्चों, आप लोगों को इंस्ट्रक्शंस काफ़ी अच्छे से मालूम होंगे क्योंकि ये sample paper काफ़ी दिनों से है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पठित गद्यांश को शुरू करेंगे, इसमें दस अंक हैं। तो चलिए पढ़ते हैं कि परिश्रम कल्प वृक्ष है, जीवन की कोई भी अभिलाषा परिश्रम रूपी कल्प वृक्ष से पूर्ण हो सकती है। परिश्रम जीवन का आधार है, उज्जवल भविष्य का जनक और सफलता की कुंजी है। सृष्टि के आदि से अद्यतन काल तक विकसित सभ्यता और सर्वत्र उन्नति परिश्रम का परिणाम है। आज से लगभग पचास साल पहले कौन कल्पना कर सकता था कि मनुष्य एक दिन चाँद पर कदम रखेगा या अंतरिक्ष में विचरण करेगा, पर निरंतर श्रम की बदौलत मनुष्य ने उन कल्पनाओं और संभावनाओं को साकार कर दिखाया है। मात्र हाथ पर हाथ धर कर बैठे रहने से कदापि संभव नहीं होता। तो देखिए, इसमें परिश्रम के बारे में बताया गया है। आप लोगों को मालूम है, जग जाहिर है कि परिश्रम से ही सब चीज़ होता है, केवल सोचने से कुछ नहीं होता। और यहाँ पे परिश्रम को कल्प वृक्ष, माने कैसा वृक्ष माना गया है जिससे आप कोई भी इच्छा पूरा कर सकते हैं। किसी भी देश, राष्ट्र अथवा जाति को उस देश के भौतिक संसाधन तब तक समृद्ध नहीं बना सकते जब तक कि वहाँ के निवासी उन संसाधनों का दोहन करने के लिए अथक परिश्रम नहीं करते। किसी भूभाग की मिट्टी कितनी भी उपजाऊ क्यों न हो, जब तक विधिवत परिश्रम पूर्वक उसमें जुताई, बुआई, सिंचाई, निराई, गुणाई नहीं होगी, अच्छी फसल प्राप्त नहीं हो सकती। किसी किसान को कृषि संबंधी अत्याधुनिक कितनी सुविधाएँ उपलब्ध करा दीजिए, यदि उसके उपयोग में लाने के लिए समुचित श्रम नहीं होगा, उत्पादन क्षमता में वृद्धि संभव नहीं है। परिश्रम से रेगिस्तान भी अन्न उगने लगते हैं। हमारे देश की स्वतंत्रता के पश्चात हमारी प्रगति की द्रुत गति भी हमारे श्रम का ही फल है। भाखड़ा नांगल का विशाल बांध हो या थुम्बा या श्रीहरिकोटा के रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र, हरित क्रांति की सफलता हो या कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के लिए टीका तैयार करना, प्रत्येक सफलता हमारे श्रम का परिणाम है तथा प्रमाण भी है। तो देखिए, यहाँ पे परिश्रम के बारे में बताया गया है कि परिश्रम के द्वारा भारत ने बहुत प्रकार के क्षेत्रों में काफ़ी उन्नति की है, चाहे रॉकेट प्रक्षेपण हो या कोविड नाइन्टीन के रोकथाम हो। परिश्रम के द्वारा आप सभी चीज़ों को हासिल कर सकते हैं, रेगिस्तान में खेती कर सकते हैं। अगर परिश्रम नहीं करेंगे तो सब चीज़ होने के बाद भी सब चीज़ बेकार हो जाएगा। अब उपजाऊ ज़मीन में भी खेती करने के लिए परिश्रम पर निर्भर रहते हैं। आगे पढ़ते हैं इसको। जीवन में सुख के अभिलाषा सभी को रहती है। बिना श्रम किए भौतिक साधनों को जुटाकर जो सुख प्राप्त करने के फेर में है वह अंधकार में है, उसे वास्तविक और स्थायी शांति नहीं मिलती। गांधी जी तो कहते थे कि जो बिना श्रम किए भोजन ग्रहण करता है वह चोरी का अन्न खाता है। ऐसी सफलता मन को शांति देने के बजाय उसे व्यथित करेगी। परिश्रम से दूर रहकर और सुखमय जीवन व्यतीत करने वाले विद्यार्थियों को ज्ञान कैसे प्राप्त होगा? हवाई किले तो सहज ही बन जाते हैं, लेकिन वो हवा के हल्के झोंके से ढह जाते हैं। मन में मधुर कल्पनाओं के संयोजने मात्र से किसी कार्य की सिद्धि नहीं होती। कार्य सिद्धि के लिए उद्यम और सतत उद्यम आवश्यक है। तुलसीदास ने सत्य ही कहा है, सकल पदार्थ है जगमाही, कर्महीन ना पावत नहीं। अर्थात इस दुनिया में सारी चीज़ें हासिल की जा सकती हैं, लेकिन वे कर्महीन व्यक्ति को कभी नहीं मिलती हैं। तो देखिए, इसमें यही बताया गया है कि अगर आप सुख पाना चाहते हैं तो परिश्रम करिए, अन्यथा आपके सुख में बीमारी आ जाएगा।
गांधी जी यहाँ तक बोले हैं कि चोरी का अन्न खाना है, अगर कोई व्यक्ति बिना श्रम किए भोजन ग्रहण करता है तो। तुलसीदास ने भी कहा है कि संसार में जो व्यक्ति कर्म करते हैं उनको सकल पदार्थ हासिल हो जाता है। अगर आप भविष्य में सफलता की फसल काटना चाहते हैं तो आपको उसके लिए बीज आज ही बोने होंगे। आज बीज नहीं बोएंगे तो भविष्य में फसल काटने की उम्मीद कैसे कर सकते हैं। पूरा संसार कर्म और फल के सिद्धांत पर चलता है, इसलिए कर्म की तरफ आगे बढ़ना होगा। यदि सही मायनों में सफल होना चाहते हैं तो कर्म में जुड़ जाएं तथा तब तक जुटे रहें जब तक कि सफल न हो जाएं। अपना एक एक मिनट अपने लक्ष्य को समर्पित कर दें। काम में जुटने को आपको हर वस्तु मिलेगी जो आप पाना चाहते हैं, सफलता, सम्मान, धन, सुख या जो भी आप चाहते हों। तो देखिए इसमें बताया गया है कि आपको कोई भी चीज़ की इच्छा है, सफलता, सम्मान, धन, सुख, तो उसके लिए आपको केवल केवल कर्म करना पड़ेगा, परिश्रम करना पड़ेगा। अब चलिए प्रश्नों को देखते हैं। तो गद्यांश में परिश्रम को कल्प वृक्ष के समान बताया गया है, क्योंकि इससे इससे क्या है, हम सभी इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा कि व्यक्ति की इच्छाओं की पूर्ण पूर्ति संभव है। प्रश्न दो है कि गद्यांश में अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए कहे गए कथन से स्पष्ट होता है कि इसमें जो बोला गया है उससे पता चलता है कि जो संसाधन है उसकी तुलना में परिश्रम की भूमिका जो है अत्यधिक होती है। अगर संसाधन है और हम परिश्रम नहीं करेंगे तो भी हमारे किसी काम का नहीं है। तो इसका ऑप्शन का करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं कि भारत के परिश्रम के प्रमाण क्या क्या बताए गए हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि बांध, कोविड नाइन्टीन की रोकथाम का टीका और प्रक्षेपण केंद्र, ये सब जो है ना भारत के परिश्रम के परिणाम बताए गए हैं। तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न चार है, कैसे व्यक्ति को अंधकार में बताया गया है? तो जो व्यक्ति श्रमहीन होता है उसको यहाँ पे अंधकार में बताया गया है, तो ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पाँच है, हवाई किले तो सहज ही बन जाते हैं लेकिन वे हवा के हल्के झोंके में ढह जाते हैं। इस कथन के द्वारा लेखक क्या कहना चाहते हैं? तो इस कथन के द्वारा लेखक यह कहना चाहते हैं कि परिश्रमहीनता से व्यक्तिगत उपलब्धि नितांत असंभव है, है ना, कि जो व्यक्ति परिश्रम नहीं करेगा उसको उपलब्धि कभी हासिल नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक छः है, सतत उद्यम से क्या तात्पर्य है? सतत उद्यम से तात्पर्य है निरंतर परिश्रम करना, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सात है, किस अवस्था में प्राप्त सफलता मन को व्यथित करेगी? आसान और श्रमहीन तरीके से प्राप्त करने पर सफलता जो है ना मन को व्यथित करती है, तो ऑप्शन घ हो जाएगा। प्रश्न आठ है, स्वतंत्रता शब्द में उपसर्ग तथा प्रत्यय को अलग करने पर क्या होगा? तो अलग करने पर होगा स्वधनतंत्र धनता, है ना, तो तंत्र के ऊपर में जो उपसर्ग है वह स्व है और जो प्रत्यय है वो ता है, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक नौ है, समुचित शब्द का अर्थ है, तो समुचित शब्द का अर्थ होता है उपयुक्त, इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक दस है, गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक है, तो गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक है कि परिश्रम सफलता का आधार होता है या सफल जीवन का आधार होता है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अथवा को पढ़ते हैं।
विज्ञान प्रकृति को जानने का महत्वपूर्ण साधन है। भौतिकता आज आधुनिक वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति का स्तर निर्धारित करती है। विज्ञान केवल सत्य, अर्थ और प्रकृति के बारे में उपयोगी नहीं, बल्कि प्रकृति की खोज का एक क्रम है। विज्ञान प्रकृति को जानने का एक महत्वपूर्ण साधन है। यह प्रकृति को जानने के विषय में हमें महत्वपूर्ण और विश्वसनीय ज्ञान देता है। व्यक्ति जिस बात पर विश्वास करता है वही उसका ज्ञान बन जाता है। कुछ लोगों के पास अनुचित ज्ञान होता है और वह उसी ज्ञान को सत्य मानकर उसके अनुसार काम करते हैं। वैज्ञानिकता और आलोचनात्मक विचार उस समय जरूरी होते हैं जब वह विश्वसनीय ज्ञान पर आधारित हों। वैज्ञानिक और आलोचक अक्सर तर्कसंगत विचारों का प्रयोग करते हैं। तर्क हमें उचित सोचने पर प्रेरित करते हैं। कुछ लोग तर्कसंगत विचारधारा नहीं रखते क्योंकि उन्होंने कभी तर्क करना जीवन में सीखा ही नहीं होता। तो देखिए, इसमें विज्ञान के बारे में बताया गया है कि विज्ञान जो है ना एक तार्किक ज्ञान होता है और जो व्यक्ति तर्क करते हैं उन्हीं का ज्ञान जो है ना वास्तविक ज्ञान है। कई लोग अतार्किक ढंग से कुछ अन्य चीज़ों पे या काल्पनिक चीज़ों पे या प्रथाओं पे विश्वास कर लेते हैं तो उसको हम विज्ञान नहीं बोल सकते। आगे देखते हैं, प्रकृति वैज्ञानिक और कवि दोनों ही, दोनों की ही उपास्या है। दोनों ही उससे निकटतम संबंध स्थापित करने की चेष्टा करते हैं, किंतु दोनों के दृष्टिकोण में अंतर है। वैज्ञानिक प्रकृति के बाह्य रूप का अवलोकन करता है और सत्य की खोज करता है, परंतु कवि बाह्य रूप पर मुग्ध होकर उसके भावों का तादात्म्य स्थापित करता है। वैज्ञानिक प्रकृति के जिस वस्तु का अवलोकन करता है उसका सूक्ष्म निरीक्षण भी करता है। चंद्र को देखकर उसके मस्तिष्क में अनेक विचार उठते हैं। उसका तापक्रम क्या है, कितने वर्षों से वह पूर्णतः शीतल हो जाएगा, ज्वार भाटा पर उसका क्या प्रभाव होता है, किस प्रकार और किस गति से वह सौरमंडल में परिक्रमा करता है और किन तत्वों से उसका निर्माण हुआ है। वह अपने सूक्ष्म निरीक्षण और अनवरत चिंतन से उसको एक लोक ठहराता है और उस लोक में स्थित ज्वालामुखी पर्वतों तथा जीवधारियों की खोज करता है। इसी प्रकार वह प्रफुल्लित पुष्प को देखकर उसके प्रत्येक अंग का विश्लेषण करने को तैयार हो जाता है। उसका प्रकृति विषय का अध्ययन वस्तुगत होता है। उसकी दृष्टि में विश्लेषण और वर्ग विभाजन की प्रधानता रहती है। वह सत्य और वास्तविकता का पुजारी होता है। कवि की कविता भी प्रत्यक्षावलोकन से प्रस्फुटित होती है। वह प्रकृति के साथ अपने भावों का संबंध स्थापित करता है। वह उसमें मानव चेतना का अनुभव करके उसके साथ अपनी आंतरिक भावनाओं का समन्वय करता है। वह तथ्य और भावना के संबंध पर बल देता है। उसका वस्तु वर्णन हृदय की प्रेरणा का परिणाम होता है, वैज्ञानिक की भांति मस्तिष्क की आंतरिक प्रक्रिया का नहीं। कवियों द्वारा प्रकृति चित्रण का एक प्रकार ऐसा भी है जिसमें प्रकृति का मानवीकरण कर लिया जाता है, अर्थात प्रकृति के तत्वों को मानव ही मान लिया जाता है। तो देखिए, वैज्ञानिक जो होता है ना, वो तर्कों पर भरोसा करते हैं, परीक्षण पर भरोसा करते हैं। यहाँ लेखक के अनुसार वो चीज़ों को बाहरी ढंग से देखते हैं। वो हर चीज़ के पीछे के कारणों को जानना चाहते हैं कि जैसे चंद्रमा जो है कितने दिनों में ठंडा हो जाएगा, ज्वार भाटे पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, आदि आदि। लेकिन जो कवि है ना, कवि जो है भावनाओं के द्वारा कविता करते हैं। ये मानव चेतना में आंतरिक भावनाओं के समन्वय से उत्पन्न होते हैं। इसमें तथ्य और भावनाओं के संबंध को बल दिया जाता है और साथ ही साथ कई बार प्रकृति को मानव के रूप में ही मान लिया जाता है। प्रकृति में मानवीय क्रियाओं का आरोपण किया जाता है। हिंदी में इस प्रकार का प्रकृति चित्रण छायावादी कवियों में पाया जाता है।
इस प्रकार के प्रकृति चित्रण में प्रकृति सर्वथा गौण हो जाती है। इसमें प्राकृतिक वस्तुओं के नाम तो रहते हैं, परंतु झंकृत चित्रण मानवीय भावनाओं का ही होता है। कवि लहलाते पौधे का चित्रण न कर खुशी से झूमते हुए बच्चे का चित्रण करने लगता है। तो देखिए, जो छायावादी कवि हैं उसमें प्रकृति चित्रण का प्रभाव ज़्यादा होता है। ये किसी झूमते हुए बच्चे का चित्रण करते हैं, लहलाते पौधों का को देखकर काफ़ी ज़्यादा काल्पनिक और प्राकृतिक और मानवीय भावनाओं का समन्वय जो है ना छायावादी कवियों में पाया जाता है। तो चलिए प्रश्नों को हल करते हैं। तो पहला है कि विज्ञान प्रकृति को जानने का एक महत्वपूर्ण साधन है, क्योंकि यह तो देखिए यह महत्वपूर्ण और विश्वसनीय ज्ञान प्रदान करता है ना। याद रखिएगा, विश्वसनीय ज्ञान, विज्ञान में जो भी ज्ञान मिलता है हमको विश्वसनीय ही रहता है। तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक दो है कि वैज्ञानिक प्रकृति के बाह्य रूप का अवलोकन करते हैं। यह कथन दर्शाता है कि वे तो देखिए प्रकृति से अविदूर रहने का प्रयास करते हैं, है ना, क्योंकि वो खाली बाहर को देखते हैं, आंतरिक तौर पे जो सौंदर्यता होता है प्रकृति में उसको नहीं देखते। तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा कि प्रकृति से अविदूर रहने का प्रयास करते हैं। प्रश्न तीन है, सूक्ष्म निरीक्षण और अनवरत चिंतन से तात्पर्य है। इसका सूक्ष्म का मतलब होता है बारीक, तो बारीकी से सोचना और अनवरत माने लगातार निरंतर, चिंतन माने देखना, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा बारीकी सोचना व निरंतर देखना। प्रश्न क्रमांक चार है, कौन अनवरत चिंतन करता है? तो जो विज्ञान का उपासक होता है, विज्ञानोपासक, वो जो है अनवरत चिंतन करता है। इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न पाँच है, कौन वास्तविकता का पुजारी होता है? तो विज्ञानवादी जो है ना वास्तविकता का पुजारी होता है, वो कल्पनावादी नहीं होता, नया प्रकृतिवादी होता है, न यथार्थवादी होता है। प्रश्न क्रमांक छः है कि कवि की कविता किससे प्रस्फुटित होती है? तो कवि की कविता जो है ना प्रकृति के साक्षात दर्शन से प्रस्फुटित होती है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक छः है, कवि के संबंध में इसमें से सही तथ्य है। तो कवि के संबंध में सही तथ्य है कि ये प्रफुल्लित पुष्प का अध्ययन करता है, अध्ययन करता होता है, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न सात है, इत प्रत्यय युक्त शब्द कौन सा है? तो देखिए इसमें इत प्रत्यय जो है ना झंकृत में है। झंकृत में क्या होता है? झंकार धन इत, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा झंकृत। प्रश्न क्रमांक आठ है, उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक है, तो इसका शीर्षक हो जाएगा प्रकृति के उपासक, कवि और वैज्ञानिक, क्योंकि दोनों के बारे में बताया गया है। इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न नौ है, प्रकृति का मानवीकरण दर्शाता है। तो प्रकृति का मानवीकरण यह दर्शाता है कि जो कल्पना प्रधान और भावोन्मेष युक्त कविता जो है ना वो रची जा रही है, यही जो है प्रकृति को मानव के रूप में देखने का एकमात्र तरीका होता है, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न दस है, लहलाते पौधे का चित्रण न कर झूमते बच्चे का चित्रण करना दर्शाता है कि कवि जो है प्रकृति के तत्वों को मानव मान लेता है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा, प्रकृति के तत्वों को मानव माना है। अब चलिए प्रश्न क्रमांक दो जाते हैं जो कि काव्यांश के ऊपर है। तो चलिए पढ़ते हैं पहले काव्यांश को। मैंने हंसना सीखा, मैं नहीं जानती रोना, बरसा करता पल पल पर मेरे जीवन में सोना, मैं अब तक जान न पाई कैसे होती है पीड़ा, हंस हंस जीवन में कैसे करती है चिंता क्रीड़ा।
जगह आसार सुनती हूँ, मुझको सुख सार दिखाता, मेरी आँखों के आगे सुख का सागर लहराता। कहते हैं होती जाती खाली जीवन की प्याली, पर मैं उसमें पाती हूँ प्रतिपल मदिरा मतवाली। उत्साह उमंग निरंतर रहते मेरे जीवन में, उल्लास विजय का हंसता मेरे मतवाले मन में। आशा आलोकित करती मेरे जीवन के प्रतिक्षण, है स्वर्ण सूत्र से वलयित मेरी असफलता के घन। सुख भरे सुनहले बादल रहते हैं मुझको बादल घेरे, विश्वास प्रेम साहस हैं जीवन के साथी मेरे। तो देखिए, आशाओं से भरा हुआ एक कविता है। इसमें जो कवित्री हैं उन्होंने कहा है कि ये अभी तक जान नहीं पाई हैं कि रोना क्या होता है, है ना। और ये हर समय इनके जीवन में सुख का सोना जो है ना वो बरस रहा है। ये पीड़ा को भी नहीं समझ पाई हैं, क्योंकि इनके जीवन में केवल हंसी ही हंसी है, कोई प्रकार की चिंता नहीं है। ये मानती हैं या सुनती हैं कि लोग कहते हैं कि जग में ना आसार है, सुख सागर नहीं है, लेकिन इनकी आंखों में हमेशा सुख सागर दिखता है। ये कहती हैं कि जीवन की प्याली जो है खाली होती जाती है, लेकिन ये पाती हैं कि इनके जीवन में मदिरा जो है या प्रतिपल जो है इनको मतवाली बना रही हैं। इनके जीवन में उत्साह है, उमंग है, जो कि निरंतर उल्लास बन के इनको विजय में हंसवाते रहता है और इनका आशा से भरा हुआ जीवन का प्रतिक्षण है। और इनके जीवन में असफलता है ही नहीं, इनके जीवन में सुख से भरे हुए सुनहरे बादल हैं, विश्वास है, प्रेम है, साहस है और ये सब इनके जीवन के साथी हैं। अब चलिए प्रश्न क्रमांक एक देखते हैं कि वर्षा कर पल पल मेरे जीवन में सोना, कवित्री का सोना से अभिप्राय है। तो यहाँ कवित्री का अभिप्राय सोना से जो है ना आनंद बरस रहा है, उनके जीवन में सुख बरस रहा है, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक दो है कि असफलता के बादलों को कवित्री ने किससे घेर कर रखा है? तो असफलता के बादलों को कवि ने सोने के सूत्र से घेर कर रखा हुआ है, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। कवि ने असफलता के बादलों को सोने के सूत्र से घेर कर रखा है। प्रश्न क्रमांक तीन है, कवित्री द्वारा विश्वास, प्रेम और साहस को अपना जीवन साथी बनाकर रखना यह निष्कर्ष निकालता है कि यह निष्कर्ष निकालता है कि विपरीत परिस्थितियों में भी हमें आशा का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, तो इसका ऑप्शन जो है ना वो ख हो जाएगा। प्रश्न नंबर चार है, मुझको सुख सार दिखाता, कवित्री को यह अनुभूति कब होती है और क्यों, समझाइए। तो कवित्री को अनुभूति होती है जब लोगों द्वारा प्रयोजनहीनता दर्शाए जाने पर, क्योंकि संसार सुख से भरा हुआ है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। संसार जो है ना कवित्री के लिए सुख से भरा हुआ है। पांचवा, कवित्री असफलताओं को किस रूप में स्वीकार करती हैं? तो उनको प्रसन्नता के साथ हंस के अत्यंत शांति से ग्रहण करती हैं, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा, प्रसन्नता के साथ ग्रहण करती हैं। प्रश्न क्रमांक छः, आधुनिक जीवन में भी मनुष्य के सामने अनेक समस्याएं आती हैं, इस कविता के माध्यम से समस्याओं का समाधान कैसे किया जा, जा सकता है, कविता में निहित संदेश को स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, मनुष्य को हताश नहीं होना चाहिए और समस्याओं को हल करने का प्रयास अथक भाव से करना चाहिए, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। मनुष्य हताश न हो और समस्याओं का हल करने का प्रयास अथक भाव से करे।
प्रश्न सात है, उत्साह उमंग निरंतर रहते मेरे जीवन में, में प्रयुक्त में उपयुक्त प्रयुक्त अलंकार है। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो है ना एक व्यंजन है वो, वो का तीन बार यहाँ पे पुनरावृत्ति हुआ है। तो जब एक व्यंजन वर्ण का पुनरावृत्ति होता है तो अनुप्रास अलंकार होता है। इसका ऑप्शन का हो जाएगा अनुप्रास। प्रश्न आठ है, कविता के लिए उपयुक्त शीर्षक है। तो कविता के लिए उपयुक्त शीर्षक यहाँ पे मेरा जीवन होगा, क्योंकि कवि जो है, कवित्री जो है अपने जीवन के बारे में यहाँ पे बता रही हैं। अब चलिए काव्यांश दो को पढ़ते हैं। एक फाइल ने दूसरे फाइल से कहा, बहन लगता है साहब हमें छोड़कर जा रहे हैं, इसलिए तो सारा काम जल्दी जल्दी निपटा रहे हैं। मैं बार बार सामने जाती हूँ, रोती हूँ, गिड़गिड़ाती हूँ, करती हूँ विनती हर बार, साहब जी इधर भी देख लो एक बार। पर साहब हैं कि कभी मुझे नीचे पटक देते हैं, कभी पीछे सरका देते हैं और कभी कभी तो फाइलों के ढेर तले दबा देते हैं। अधिकारी बार बार अंदर झांक जाता है, डरते डरते पूछ जाता है, साहब कहाँ गए हैं, हस्ताक्षर हो गए। दूसरी फाइल ने उसे प्यार से समझाया, जीवन का नया फलसफा सिखाया, बहन हम यूं ही रोते हैं, बेकार गिड़गिड़ाते हैं, लोग आते हैं जाते हैं, हस्ताक्षर कहाँ रुकते हैं, हो ही जाते हैं। पर कुछ बातें ऐसी होती हैं जो दिखाई नहीं देती और कुछ आवाज़ें सुनाई नहीं देती। जो फूल खिलते हैं वो अपनी महक छोड़ जाते हैं, वैसे ही कुछ लोग कागज़ पर नहीं दिलों पर हस्ताक्षर छोड़ जाते हैं। तो देखिए, इसमें भारत की जो प्रशासनिक व्यवस्था है उसके बारे में काफ़ी व्यंग्यात्मक कवि है कि एक फाइल दूसरे फाइल से बोल रही है कि साहब जो है ना हमको छोड़ के जा रहे हैं और इसीलिए जो है ना सारा काम निपटा रहे हैं। मैं बार बार बोल रही हूँ कि मेरे को भी देख लो, लेकिन साहब को जो है ना मेरे को देखना नहीं है। वो कभी मेरे को पटक देते हैं, कभी पीछे सरका देते हैं, कभी फाइलों के नीचे में दबा देते हैं। और जो अधिकारी है जिसको इस फाइल पे हस्ताक्षर करवाने हैं वो बार बार आता है, डर के देखता है कि हस्ताक्षर हुआ कि नहीं है। लेकिन दूसरा फाइल जो है ना उसको प्यार से समझा रहा है कि बेकार है रोना गिड़गिड़ाना, क्योंकि लोग तो आते हैं जाते हैं, लेकिन हस्ताक्षर कहाँ रुकते हैं। अंत में जो है ना बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे बताया गया है कि जो लोग जो है ना ऐसे होते हैं जिनका जो कार्य है ना वो कागज़ पे नहीं बल्कि दिलों पे होता है और वो दिलों पे हस्ताक्षर छोड़ जाते हैं। प्रश्न क्रमांक पहला है कि साहब जल्दी जल्दी काम क्यों निपटा रहे हैं? क्योंकि साहब जल्दी जल्दी इसलिए यहाँ पे काम निपटा रहे हैं क्योंकि ऐसा लगता है उनका ट्रांसफ़र हो गया है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा, कदाचित उनका स्थानांतरण हो गया है। फिर प्रश्न दो देखते हैं, फाइल क्यों रोती और गिड़गिड़ाती है? फाइल इसलिए रोती और गिड़गिड़ाती है कि उसको अपना कार्य पूर्ण न होने की पीड़ा है। तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा।
प्रश्न क्रमांक तीन है कि जीवन के फलसफे के अनुसार किसी भी परिस्थिति में, तो जीवन के परिस्थिति में, जीवन के फलसफे के अनुसार किसी भी परिस्थिति में हमें विलाप नहीं करना चाहिए, शोक नहीं मनाना चाहिए, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न चार है, कविता के अनुसार जो कार्य दिखाई सुनाई नहीं देते हैं, तो जो कार्य दिखाई सुनाई नहीं देते हैं वही कार्य जो है ना अपने प्रभाव को छोड़कर जाते हैं, तो ये लोगों पर अपना प्रभाव छोड़ जाते हैं, लोग हमेशा उनको याद रखते हैं, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पाँच है, दूसरी फाइल ने पहली फाइल को क्या समझाया? दूसरी फाइल ने पहली फाइल को ये समझाया कि कार्य तो हो ही जाता है, चाहे कोई रहे या ना रहे, इसका ऑप्शन का हो जाएगा, कार्य कैसा भी हो समय अनुसार हो ही जाता है। प्रश्न क्रमांक छः है, कविता का संदेश क्या है? तो कविता का संदेश यह है कि लोग जल्दी कार्य करने वाले अधिकारी से प्रभावित होते हैं, ठीक है, जो अधिकारी जल्दी कार्य को निपटा देते हैं उनसे लोग प्रभावित होते हैं। प्रश्न सात है कि किनमें व्यंग्य का भाव छिपा हुआ है? तो यहाँ पे देखिए व्यंग्य का भाव छिपा हुआ है कि हस्ताक्षर कहाँ रुकते हैं, हो ही जाते हैं, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक आठ है कि उपयुक्त काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा? तो इसका शीर्षक होगा जीवन सार, जीवन का सार क्या है, तो इसका ऑप्शन ख है। अब प्रश्न क्रमांक तीन पे आ गए हम लोग, ठीक है, इसको अब हल करते हैं। तो खबर की दृश्यों के अनुपलब्ध होने की स्थिति में रिपोर्टर से मिली जानकारियों के आधार पर सूचनाएं प्रश्नाने वाले का संबंधित चरण होता है। तो देखिए अगर खबर के दृश्य नहीं है और केवल केवल रिपोर्टर जो है ना सूचना दे रहा है तो उसमें क्या होगा, ड्राई एंकर होगा, क्योंकि एंकर ही सूचना दे रहा है, तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा ड्राई एंकर। प्रश्न दो है, कक्षा बारहवीं का छात्र मयंक रेडियो सुन रहा था, अचानक कुछ ऐसे शब्द आ गए जिनका अर्थ वह नहीं समझ पाया। जब तक उसने शब्दकोश में से अर्थ ढूंढने का प्रयास किया तब तक समाचार समाप्त हो गए थे। यह स्थिति दर्शाती है कि अगर कोई चीज़ प्रसारित हो रहा है तो उसके कठिनाई का तत्काल कोई निराकरण नहीं होता, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा, प्रसारित शब्दों की कठिनाई का तत्काल कोई निराकरण नहीं है। प्रश्न तीन है, श्रोताओं और पाठकों को और बांध कर रखने की स्थिति में टेलीविज़न सबसे सशक्त माध्यम है, क्योंकि यह क्योंकि यह जो है ना दृश्य और श्रव्य दोनों सुविधा, मन इसमें देखने और सुनने का दोनों सुविधा रहता है, तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चार है कि कविता की अनजानी दुनिया का सबसे पहला उपकरण है, तो कविता की अनजानी दुनिया का सबसे पहला उपकरण जो है ना शब्द होता है, ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पाँच है कि कवि की व्यक्तिकता में सामाजिकता मिली होती है, यह कथन निरूपित करता है, यह कथन सामाजिक समरसता को निरूपित करता है, तो ऑप्शन ख हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, काव्यांश के आधार पर पांच प्रश्नों का हल हमको चुनना है। और यह कैलेंडर से मालूम था अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होएगी पंचमी, दफ्तर में छुट्टी थी यह था प्रमाण, और कविताएं पढ़ते रहने से यह पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल आम बौर आएंगे, रस रस रंग रस गंध से लदे फंदे दूर के विदेश के वे नंदन वन होएंगे यशस्वी मधुमस्त पीक भौर आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करके दिखाएंगे। यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूंगा, जैसे मैंने जाना कि बसंत आया।
अब देखिए इसमें एक व्यंग्य है कि आदमी आज के समय में इतना ज़्यादा बिजी हो गया है कि वह जो है ना प्रकृति को देख नहीं पा रहा है और देखने के लिए भी उसको काफ़ी कुछ प्रयास करना पड़ रहा है। यहाँ तक कि छुट्टी को भी पाने के लिए वो देख रहे हैं कि छुट्टी के दिन क्या चीज़ हो रहा है, तो उनको पता चलता है कि आज पंचमी है करके। तो चलिए प्रश्नों को देखते हैं। और कविताएं पढ़ने रहने से खालिस्तान और आम बौर आवेंगे में निहित व्यंग्य कौन से विशेष वर्ग को चयनित करके कहा गया है? तो ये जो शहरी वर्ग है या पूंजीपति वर्ग है ना, उसके बारे में यहाँ पे बोला गया है, तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा। और देखिए इसकी मार्किंग इसमें में इसमें दूसरा चीज़ बोला है शहरी वर्ग, ठीक है ना, यहाँ पे पूंजीपति वर्ग दिखा रहा है। प्रश्न क्रमांक दो है कि कवि द्वारा बसंत पंचमी के होने का प्रमाण छुट्टी बताया जाना इस बात का समर्थन करता है कि, तो देखिए बच्चों इसमें चारों ऑप्शन गलत है, है ना। मार्किंग स्कीम में जो ऑप्शन दिया है वही सही है कि उसका प्रकृति से संबंध टूट गया है, ठीक है, तो उसका प्रकृति से संबंध टूट गया है, जो मार्किंग स्कीम का ऑप्शन है ना वही सही होगा। और उसमें दिया हुआ है घ वाले में वाला ऑप्शन, ठीक है, तो इसका घ हो जाएगा, लेकिन ये नहीं होगा, जो मैं बोला हूँ वो होगा। प्रश्न तीन है कि वसंत के आने पर प्रकृति में क्या होता है? तो बसंत के आने पर प्रकृति में ढाक के वन दहने लगते हैं और आम में बौर आ जाता है, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चार है कि वे नंदन वन होएंगे यशस्वी, मधुमस्त पीक भौर आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करके दिखावेंगे, पंक्तियों द्वारा आकलन किया जा सकता है। तो इसमें बताया गया है कि कविगण जो है ना विदेशों में भंवरे और कोयले कोयल के अदाओं की प्रस्तुति द्वारा लाभ प्राप्त कर सकते हैं, इसी को यहाँ पे बताया गया है, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पाँच है कि दहर दहर दहकेंगे में किस अलंकार का प्रयोग किया गया है? तो देखिए इसमें जो है the the का तीन बार उपयोग हुआ है तो अनुप्रास अलंकार तो होगा ही होगा, साथ ही साथ इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखते हैं जो कि पठित गद्यांश के ऊपर आधारित है कि चौधरी साहब तो चौधरी साहब से तो अब अच्छी तरह परिचय हो गया था, अब उनके यहाँ मेरा जाना एक लेखक की हैसियत से होता था। हम लोग उन्हें एक पुरानी चीज़ समझा करते थे। इस पुरातत्व की दृष्टि में प्रेम और कुतूहल का एक अद्भुत मिश्रण रहता था। यहाँ पर यह कह देना आवश्यक है कि चौधरी साहब एक खासे हिंदुस्तानी रईस थे। बसंत पंचमी, होली इत्यादि अवसरों पर उनके यहाँ खूब नाच रंग और उत्सव हुआ करते थे। उनकी हर एक अदा से रियासत और तबीयतदारी टपकती थी। कंघों तक का बाल लटक रहे हैं, आप इधर से उधर टहल रहे हैं, एक छोटा सा लड़का पान की तस्वीर लिए पीछे पीछे लगा हुआ है। बात की कांट झांट का क्या कहना, जो बातें उनके मुंह से निकलती थीं उनमें एक विलक्षण वक्रता रहती थी। उनकी बातचीत का ढंग उनके लेखों के ढंग से एकदम निराला होता था। नौकरों तक के साथ उनका संवाद सुनने लायक होता था। अगर किसी नौकर के हाथ से कोई गिलास वगैरह गिरा तो उनके मुंह से यही निकला कि कार्य बचाता नहीं। पहला प्रश्न है कि इस पुरातत्व की दृष्टि में प्रेम और कुतूहल का एक अद्भुत मिश्रण रहता था, इस कथन का औचित्य है। इस कथन का औचित्य है कि लेखक मंडली जो है ना चौधरी साहब को पुराने विचारों वाला आदमी समझती थी, तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक दो है कि उनकी हर एक अदा से रियासत और तबीयतदारी टपकती थी, इसका अभिप्राय है। इसका मतलब ये होता है कि वो जो है ना कार्य व्यवहार में भी अपना रियासत और तबीयतदारी की झलक को दिखाते थे, तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा, कार्य व्यवहार में भी रियासत और तबीयतदारी की झलक मिलती थी। प्रश्न तीन है, चौधरी साहब कैसे व्यक्ति थे? तो चौधरी साहब जो है ना खासे हिंदुस्तानी रईस थे और उनके बाल जो है ना कंधों तक आया करते थे, तो ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चार देखते हैं, कार्य बचाता नहीं कहने चौधरी साहब प्रदर्शित करते हैं कि वे उनमें विलक्षणता भी थी, चुटीलापन भी था, इन प्रकार के गुणों के स्वामी थे, इसका ऑप्शन घ हो जाएगा। गद्यांश के अनुसार एक छोटा सा लड़का पान की तस्वीर लिए चौधरी साहब के पीछे पीछे लगा हुआ है। अनुमान के आधार पर बताइए कि यह लड़का कौन हो सकता है, वर्तमान संदर्भ में किस अवस्था को दर्शाता है। तो यह चौधरी साहब का नौकर है, बाल मजदूरी को दिखा रहा है, ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक छः है, पहला है कि बालक द्वारा यह कहा जाने पर कि मैं यावजन्म लोक सेवा करूंगा दर्शाता है कि यह दर्शा रहा है कि सिखाया हुआ उत्तर वह दे रहा था, तो इसका ऑप्शन ख है। प्रश्न क्रमांक दो है कि संविदा संवेदिया कहानी का प्रतिपाद है, तो संवेदिया कहानी का प्रतिपाद है मानवीय संवेदना, ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक तीन है, संवाद कहते वक्त बड़ी बहुरिया की आंखें छलछला आई थीं। हर गोविंद सोच रहा था कि किस मुंह से वह ऐसा संवाद सुनाएगा। पंक्तियों में समाहित भाव क्रमशः प्रदर्शित करता है। तो ये जो भाव है ना वो संताप को प्रदर्शित करता है और किम कर्तव्य विमूढ़ता को भी प्रदर्शित कर रहा है, क्योंकि जो संवेदिया होता है हरगोविंद वो है बेबस रहता है, उसको समझ में नहीं आते रहता कि वो क्या करे करके, और साथ ही साथ उसको शोक भी रहता है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। आशा को बावली कहने से कवि जयशंकर प्रसाद का मंतव्य है कि आशा जो है ना व्यक्ति को काल्पनिक सुख में भरमाए रहती है, तो इसका ऑप्शन का हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पाँच है कि कार्नेलिया का गीत कविता में उड़ते खग निम्नलिखित में से किस विशेष वर्ग की व्यंजना करती है? तो ये जो है ना देश के बाहर से आए हुए व्यक्तियों के समूह के बारे में व्यंजना करती है, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक छः देखते हैं, तोड़ो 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 ये पत्थर ये चट्टाने, उपयुक्त तो पंक्तियों में पत्थर और चट्टाने किसकी प्रतीक हैं? तो ये चट्टाने और पत्थर जो है ना वो बाधाओं की प्रतीक हैं। इसमें कवि बता रहे हैं कि हमको पत्थर और चट्टानों को तोड़कर बाधाओं को हटाना है, तो इसका ऑप्शन घ हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सात देखते हैं, जिसमें से पांच भाग में तीन प्रश्नों के सही उत्तर देना है। तो प्रश्न क्रमांक इसका पहला है कि चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता के माध्यम से सूरदास संख्यात्मक रूप से किसे चिन्हित कर रहा है? तो यहाँ पे ये भैरव को चिन्हित कर रहा है, तो इसका ऑप्शन ग हो जाएगा भैरव को।
प्रश्न क्रमांक टू है टू है कि रूप ने कहा कि आप यहाँ अकेले हैं, जबकि भूप ऐसा महसूस नहीं करते हैं क्योंकि वे क्योंकि वे जो है ना स्वजनों और भूधरों से गहरी आत्मीयता रखते थे। इसका ऑप्शन ग हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक तीन देखते हैं कि हम सौ लाख बार मनाएंगे, इस कथन के संदर्भ में लेखक ने कौन से जीवन मूल्यों को स्थापित किया है? तो सौ लाख बार मनाएंगे में लेखक ने जुझारूपन और आशावाद को बताया है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चार है, आरोहण कहानी की मूल संवेदना है। तो आरोहण कहानी की मूल संवेदना जो है ना वो भूस्खलन में अपनों को खोने के बाद भी अनुपम प्रेम पर्वत प्रेम से है, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा। प्रश्न पाँच है, भिखारियों के लिए धन संचय पाप संचय से कम अपमान की बात नहीं है। अनुमान के आधार पर बताइए कि सूरदास ने ऐसा क्यों कहा होगा। इसलिए कहा है कि ग्रामीण सामाजिक दृष्टिकोण के कारण, क्योंकि ग्रामीण सामाजिक दृष्टिकोण में जो है ना इस प्रकार की चीज़ें पाई जाती हैं, तो इसका ऑप्शन ख हो जाएगा।